दोस्तो ओम नमस्ष शिवाय दोस्तो रोजाना अपना राशी फल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सलेक्ट आल कर लें धनू राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 मई 2023 दिन मंगलवार के आपकी राशी के देनिक राशी फल के बारे में की आपकी राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से आज आपको साफधान रहना होगा किन किन चीजों से आज आज आपको फायदा होगा आपकी आज लव लाइफ कैसी र रहेगा बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और साथिसाथ आज आपका भाग्या साली अंक क्या रहेगा भाग्या साली रंग क्या रहेगा आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाबकारी शाबित होंगे और साथिसाथ आज आपके भाग्या का आपको कितना परतीसत साथ मिल रहे हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए आज का दिन दोस्तों जो काम पिछले कुछ समय से रुका या अठका हुआ था उसके आज पूरे होने के आपको आज प्राप्ती होगी परंतु अपने क्रोध वे आवेस पर काबू रखना आपके लिए आवशक हैं कैए बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बना बनाया खेल बिगण सकता हैं जिससे परिवारिक शुक्षानती भी प्रवाबित हो सकती हैं अपने लक्षय के प पैनी नजर रखना आपके लिए आवशक हैं साथी साथ आपको बता दें अचानक से धनलाब प्राप्ती के भी आपके लिए आज योग बन सकते हैं और आपकी परेशानिया दूर हो सकती हैं आप अपने कर्म पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने क प्रियास करें जिससे समय के अनुशार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकें साथे साथ आपको बता दें आर्थिक मामलों में सावधानी बरतने की आपको आज जरूरत भी रहेगी भाईयों से संपत्ती वे बटवारें सम्मदित विवाद का हल किसी की मदद से हो साथ साथ विद्यारतियों की पढ़ाई वे केरियर सम्मदित समस्याओं का आज समाधान भी होगा जिससे सबी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल छमताओं का भरपूर इस्तमाल करेंगे बड़े बुजर्गों का आशिरवाद वे किरपा भी आपके उपर ब समझ कर करें भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा करजा आपको लेना आज पढ़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिती को ध्यान में रख कर ही खरीदारी सम्मंदित योजनाएं बनाएं आपके लिए अच्छा रहेगा साथी साथ बता दें आप लोग वैवार उद्धी मता वै होसियारी से सबी काम आज कर पाएंगे विध्यारती वर्ग भी वर्थ की बातों में ध्यान हटाकर अपने अध्यन के परती सजग रहें रिष्टेदारों से चल रहें किसी पुराने मतवेद का निमटारा भी किसी की माध्य मतता से आज हो सकता है परंतु आपका भावुकपन और उदारता आपकी सबसे बड़ी कमजोरी रहेगी इन पर विजय हासिल करें साथि साथ यदि आप कोई निवेश करते हैं तो नया निवेश करने से पहले अच्छी तरह जाच पड़तान अवश्य कर लें किसी की चिकिनी चुपड़ी बातों में आकर आप अपना ही अहित आज कर सकते हैं फोड़ा सचेत रहें शाति साथ आपको पता दें उननती से समद्धित किसी सुभ समाचार की आज आपको प्राप्ती भी होगी आध्यात्मिक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ति का सानध्ये आपको आज प्राप्त होगा व आज कोई बड़ी खुशकबरी की प्राप्ती हो सकती है जिसका वहें काफी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे साथ कोई भी ऐसा वाद विवाद आप ना करें जिससे की आपको कानूनी किसी करवाई में पढ़ना पड़े इस रिए शावधन रहें दोस्तों साथ साथ बात करे आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी दोस्तों आपको बता दें पती पतनी के बीच संबंद मधूर रहेंगे परन्तु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंता का कारण बन सकता है साथ साथ कामकाज में चली आ रही सितिलता का प्रभाव पर एक जीवन पर भी आज पड़ेगा परन्तु जीवन साती का शयोग आपके आत्म बल को बना कर रखेगा साती साथ घर परिवार की सुक्षवदाओं के प्रती आपकी आज प्रत्मिक ता रहेगी परन्तु बच्चों की गती विदियो पर नजर रखना आपके लिए आव लाव लाइफ के नजरिये से आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन साबित होगा इस दिन का आप भरपूर लाब उठाएं दोस्तों साथे साथ बात करें आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहेगा तो दोस्तों आपको बता दें वैपार के विस्तार संबंदी न आपके शेह कर्मियों का आज आपको पूरा शेहयोग मिलेगा साथ साथ आपको यह घ्ञान रखना भी अति आवशक है कि आपकी कोई महत्मपून वैवसाय के गती विदी आज लीक भी हो सकती है करमचारियों की गती विदियों पर आप पैनी नजर रखें परन्तु जल्द ही परस्ततियां काबू में आ जाएंगी इसलिए पूरे जोस से अपने काम के पृति आप एकागरचित रहें सफलता आपको आज अवश्य मिलेगी साथ साथ कार्य विस्तार की योजना कार्य रूप में परनित होगी परन्तु उस योजना पर पुन्हे निरक्षन जरूर कर साथ साथ नोकरी में हलकी फुलकी परिशानियां भी आ सकती हैं परन्तु आप अपने बुद्धी मता और विवेक से सभी परिशानियों का हल शांति पूर्ण ढंग से ढूंड ही लेंगी साथ साथ कारोबारी हालत दिन परते दिन सुदरेगी करमचारियों दुआरा आपके काम में पूरी साहता मिलेगी अफसरों के साथ रिस्तों में सुदार आएगा साथ साथ बता दें आपके लिए वेपार में करोध सबसे बड़ा सत्रू होता है इसलिए अपनी इस कमजोरी पर आप विजय हासिल करें करोध पर नियंतर रखें आपके लिए फायदेवन साथ साथ वेवाशाय की छित्र में बहुत अधिक मेहनतवे परिश्रम की आपको आवशकता है राजनेतिक तथा महत्मपूर लोगों से शंपर्क बनेंगे परन्तु नई पार्टियों से वेवार करते समय साबधानी बरतन आवशक है अनूचित कार्यों से आप दूरी बना कर रखें जा दोस्तों वैसे तो आपको बता दें आज आपको आर्थिक लाब प्राप्ति के प्रबल यूग है धन लाब के प्रूर से देखा जाए तो आज आपको धन लाब होने की पूरी संभावना बन रही है इसलिए जो भी काम करें मन से करें और विश्वास रखते हूँ करें वह काम आपका अवश्य ही सफल होगा दिन आप के लिए आज बहुती अच्छा साबित होगा इस दिन का आप भरपूर लाब उठाएं दोस्तों साथी साथ बात करें आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तों आपको पता दें अत्यादिक मेहनत की वज़े से ठकान वे दर्द देशी समस्याएं उत्पन हो सकती हैं इसलिए ज़्यादा गरिष्ट वे तलाब होना भूजन करने से आप परेज करें आईरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें और पाने भी आप अधिक से अधिक पिएं आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा दोस्तों साथी साथ बात करें आज आपके लिए भग्यसाली अंक क्या रहेगा तो दोस्तों आपको बता दें आज आपके लिए भाग्यसाली अंक रहने वाला है एक और भाग्यसाली रंग रहने वाला है बादामी दोस्तों साती सात बात करें आज आपके लिए कौन-कौन से उपाय लाबकारी थाबित होंगे किन-किन उपायों को करने से प्रश्ची रहेगी फैमिली में आपको खुशनमा वातावरण देखने को मिलेगा और आपके समस्त कारें पूर्ण होंगे और साथिसाथ संबब हो सके तो आज आप धर्मिस्तान के लिए मना कोई भी आसपास के मंदिर है धर्मिस्तान के लिए आप द्वजा यानि की जंडे का दान करें ऐसा करने से आपकी आर्थिक इस्तिती प्रबल होगी और साथिसाथ आपके जीवन से परेशानिया धीरे धीरे खत्म हो जाएंगी और आपको अपने जीवन में बड़ी सपलता मिलेगी और केरियर में आपको लाब मिलेगा दोस्तों साथिसाथ बात करें आज तो आपके भग्य का कितना परतीसा साथ मिलेगा तो दोस्तों आपको बता दें आज आपको आपके भग्य का पूरा 94% साथ मिलेगा हरहर महादेव जैब हुलेनात